संसार में पांच मुखी रुद्राक्ष को कालाग्नि का रूप कहा गया है। इस रुद्राक्ष पर पांच देवी देवताओं की कृपा बरसती है और इस वजह से यह रुद्राक्ष बहुत खास माना जाता है। इस रुद्राक्ष को धारण करने से मनुष्य के बुरे कर्मों का अंत होता है। पांचमुखी रुद्राक्ष पर भगवान शिव, विष्णु, गणेश जी, सूर्य देव और मां दुर्गा की कृपा रहती है। पांचमुखी रुद्राक्ष को कालाग्नि नाम दिया गया है, जो स्वयं रुद्र है। इसे सर्व कल्याणकारी और आयुष्वर्धक के रूप में जाना जाता है। इसके उपयोग से जीवन के सभी क्षेत्रों में भगवान शिव का आशीर्वाद मिलता है और मोक्ष को दर्शाता है, सभी इच्छाओं की पूर्ति करता है और इसके प्रशंसक पंच ब्रह्मा, गणेश, शिवम शक्ति, विष्णु और सूर्य देवता या पंचतत्व के रूप में सामने आते हैं। ये जीवन के सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त करने और ज्ञान, धन, शक्ति, प्रसिद्धि प्राप्त करने और लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करता है। कई बीमारियों के इलाज में भी इसका उपयोग अक्सर किया जाता है। यह आपके दुश्मनों को खत्म करने में भी बहुत कारगर है। इसे पहनने वाले भक्त पर सभी पांच ब्रह्मा प्रसन्न होते हैं। भक्त द्वारा किए गए सभी प्रयासों में भगवान रुद्र भी सफलता देते हैं। इसे पहनने वाले के पास रोग नहीं आते हैं। पांचमुखी रुद्राक्ष की सतह पर पांच प्राकृतिक रेखाएं होती हैं। इस रुद्राक्ष के अधिपति देवता भगवान कालाग्नि हैं, जो भगवान शिव का ही एक रूप हैं। ये सबसे अधिक पाया जाने वाला रुद्राक्ष है और यह वर्तमान जीवन के बुरे कर्मों को नष्ट करने की क्षमता रखता है, जिससे पहनने वाला शुद्ध होता है और उसका मन शांत हो जाता है। ये रुद्राक्ष वर्तमान जीवन में व्यक्ति द्वारा किए गए विभिन्न पापों को समाप्त करता है। इस रुद्राक्ष को प्राचीन ग्रंथों और लिपियों में बहुत माना गया है और इसे देवगुरु रुद्राक्ष की उपाधि दी गई है क्योंकि इसका शासक बृहस्पति ग्रह है जो देवताओं का गुरु है। ये रुद्राक्ष आकस्मिक मृत्यु से सुरक्षा प्रदान करता है और किसी भी तरह के साध्य या ध्यान में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पांचमुखी रुद्राक्ष पहनने वाले को नाम, प्रसिद्धि और मानसिक शांति प्रदान करता है। पंचमुखी रुद्राक्ष के फायदे। एक, मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए इस रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। दो, धारणकर्ता को विभिन्न विषयों का ज्ञान अर्जित करने में मदद मिलती है। तीन, धन और समृद्धि पाने के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष को धारण करने की सलाह दी जाती है। चार, अकाल मृत्यु से रक्षा पाने के लिए भी इस रुद्राक्ष को पहन सकते हैं। पाँच, बृहस्पति के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष शुभ रहता है। छह, वैवाहिक जीवन में सुख शांति लाने में भी यह रुद्राक्ष फायदेमंद है। सात, ये ग्रह बृहस्पति के पुरुष प्रभाव को प्रदर्शित करता है। आठ, यह मन को संतुलित करता है और विचार प्रक्रिया में सुधार करता है। नौ, यह महत्वपूर्ण शक्ति, ज्ञान और भाग्य देता है। दस, ये कुंडली में गुरु चांडाल योग के लिए एक प्रभावी उपाय है यदि इसे आठ मुखी के साथ पहना जाए। ग्यारह, ये गुड लक, अकादमिक उत्कृष्टता लाता है और मन पर शांत प्रभाव डालता है। बारह, पांचमुखी रुद्राक्ष पहनने वाले को यह सुनिश्चित हो जाता है कि उसे कभी भी असमय मृत्यु का सामना नहीं करना पड़ेगा। तेरह, पांचमुखी रुद्राक्ष उन लोगों के लिए उत्कृष्ट है जो आध्यात्मिकता, अच्छे स्वास्थ्य और मानसिक शांति की तलाश में हैं।
पंचमुखी रुद्राक्ष के स्वास्थ्य लाभ। एक, ये कब्ज को दूर करता है। दो, ये रक्तचाप को नियंत्रित करता है। तीन, जैसा कि प्राचीन वैदिक ग्रंथों में वर्णित है, एक पांचमुखी रुद्राक्ष रक्तचाप और शारीरिक वसा के नियमन के लिए बहुत सहायक है। चार, ये रुद्राक्ष विशेष रूप से प्राचीन वैदिक ग्रंथों के अनुसार मस्तिष्क स्मृति कम होने की स्थिति में स्मृति हानि को ठीक करने में भी बहुत उपयोगी है। पाँच, ये रक्तचाप, मानसिक विकलांगता, मोटापा, हृदय की समस्याओं, तनाव, क्रोध प्रबंधन, मधुमेह, बवासीर, विक्षिप्त और कुपोषण की समस्याओं आदि के लिए एक चिकित्सा चमत्कार के रूप में काम करता है। किसे पहनना चाहिए पंचमुखी रुद्राक्ष? वे लोग जो अच्छी सेहत, मानसिक शांति के साथ साथ उच्च स्तर की आध्यात्मिकता चाहते हैं, उन्हें पांच मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। ये रुद्राक्ष उन लोगों के लिए भी फायदेमंद है जो रक्तचाप, मधुमेह और पेट की बीमारियों जैसे रोगों से जूझ रहे हैं। पंचमुखी रुद्राक्ष धारण विधि। बृहस्पतिवार को प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर इस रुद्राक्ष को गंगाजल आदि से पवित्र करें। अब पूजा के स्थान पर लाल वस्त्र बिछाकर इस रुद्राक्ष को रख दें। फिर धूप दीप दिखाकर पूजा करें और 108 बार ओम ह्रीं नमः मंत्र का जाप करें। अब इसी मंत्र का जाप करते हुए और भगवान शिव का ध्यान करते हुए पूर्ण श्रद्धापूर्वक इसे धारण करें। इससे आपको पांच मुखी रुद्राक्ष का कई गुना लाभ मिलता है। तो मित्रों, ये थी पंचमुखी रुद्राक्ष के विषय में कुछ विशेष जानकारी। आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट कर कर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसी तरह की और अधिक जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।